नमस्कार साथियों। साथियों, ये जो पौधा गन्ना आप देख रहे हैं, ये सात मई की बुआई का गन्ना है और ज़ीरो दो सौ अड़तीस वैरायटी है। आज इसकी बंधाई हो गई है, पूरे खेत की बंधाई करा दी गई है। तो मैं आपको एक बार इसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। ये जो पौधा गन्ना है, इसमें मैंने एक बार, इस बार एक अलग रिज़ल्ट देखा है दोस्तों। जो हमारे और भी खेत हैं पौधे गन्ने के, उनके मुताबिक मुझे इस गन्ने में बीमारी कम देखने को नज़र आई है, क्योंकि ये गन्ना जो है, इस गन्ने में, इस खेत में हमने मक्का डाल रखी थी तो मक्का की वजह से हमने इसमें कोई यूरिया वगैरह, कोई खाद नहीं डाली थी, कोई दवाई नहीं डाली थी। मक्का निकालने के बाद जैसे ही बरसात स्टार्ट हुई, तब हमने इसमें यूरिया डीएपी और फर्टेरा वगैरह डाल दिया था। तो इसमें फंगस वगैरह की बीमारी बहुत कम देखने को आई है, टॉप बोरर भी बहुत कम नज़र आया है, बहुत ही ना के बराबर। तो एक तो बेनिफिट दोस्तों मुझे ये लगा कि आजकल हम कितनी ऊंचाई पे जून लग रहा है और ये बहुत ही अच्छा मुझे एक्सपीरियंस हुआ है इस खेत को देख के कि नेक्स्ट ईयर से हम इसी तरह से स्टार्टिंग में कोई भी खाद वगैरह नहीं डालेंगे, नहीं तो हम दवाई डालते डालते कभी फंगस की कभी टॉप बोरर की दवाई डालते डालते उसान ख़राब कर देता है एक गन्ना हमारा जो ये जो ज़ीरो दो सौ अड़तीस वैरायटी है, क्योंकि ये बिल्कुल लास्ट स्टेज पे चल रहा है इस टाइम, तो बहुत ज़्यादा बीमारी इसकी ओर आ रही है। तो अभी जैसे हमारे नए बीज ज़मीन को पकड़ें, उस ज़मीन को पकड़ाने के लिए अभी हमें इसका बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि अभी कोई ऐसी वैरायटी नहीं है जो ज़ीरो दो सौ अड़तीस के मुताबिक किसान को, किसान की उपज निकल सके। तो अभी हमें भी कुछ आदत डली हुई है सभी किसान भाइयों को कि अगर उपज नहीं बढ़ेगी हमारी तो हमें मज़ा नहीं आएगा, हम उस बीज को तुरंत बदल देंगे। हम फिर कहेंगे कि भाई ज़ीरो दो सौ अड़तीस ही बो। पहले भी हुआ है, अभी ज़ीरो एक सौ अट्ठारह बीज आया था, लेकिन वो अच्छे से जड़ नहीं पकड़ पाया, ज़मीन नहीं पकड़ पाया, तो उसको लोगों ने छोड़ दिया। फिर से ज़ीरो दो सौ अड़तीस ही लगाया, वो बोना बंद कर दिया, सभी ने बो रखा था लगभग लगभग।
एक एक दो दो बीघे सभी ने बो रखा था, हमने भी बोया है। लेकिन उसका पौधा हो जाता है, पौधा भी अच्छा नहीं हो पाता ज़ीरो दो सौ अड़तीस के मुताबिक। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा, खाद को बहुत ही अच्छे से देख के, समय को देख के तब डालना है। अब आप जो गन्ना देख रहे हैं, ये गन्ना सात मई की बुआई का है। तो इस गन्ने में देखो कोई कमी नहीं है फ़िलहाल, कोई बीमारी नहीं है और अच्छा गन्ना है, स्वस्थ गन्ना है। और जैसे कि आप खेत भी देख रहे हैं, पूरे खेत में मतलब जमाव भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। जून भी आप जो देख रहे हैं, देखो कितनी ऊंचाई पर लगा हुआ है। तो मेरा आप सभी से यही अनुरोध है किसान भाइयों, टाइम से करें सब काम। अंधाधुंध खाद बगाने से भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ज़मीन भी हमारी ख़राब होती जा रही है और इस चीज़ की ओर हमारे कोई भी किसान भाई ध्यान नहीं दे रहे हैं। आप ज़मीन की स्थिति को बेहतर करने के लिए अपने खेतों में वेस्ट डिकम्पोजर चलाएँ, क्योंकि वेस्ट डिकम्पोजर जैसे हमारी ज़मीन को रासायनिक खाद ख़राब कर रहे हैं तो वेस्ट डिकम्पोजर हमारी ज़मीन को ख़राब होने से रोकेगा, हमारी फ़सल में भी, हमारी फ़सल को भी फ़ायदा पहुंचाता है और लास्ट तक फ़ायदा फ़ायदा पहुंचाता है। बढ़वार भी होती है, सब काम होते हैं। तो मेरी आप सभी से एक विनती है कि दोस्तों, अच्छे से टाइम पे देख के खाद डालें, एकदम छुलते के गन्ना छिलते के साथ ही तुरंत मत डालें, क्योंकि पहले क्या होता था देखो वैरायटी अलग है, वो भी बात सही है, लेकिन हमें थोड़ा सा टाइम को देख कर डालना चाहिए। हम बिना मतलब ऐसे ही अंधाधुंध डाल रहे हैं, वो बहुत ही गलत है, जिसकी वजह से हमें खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, इसमें बीमारी लग रही है। तो मैंने इस खेत में अपना एक्सपीरियंस आप लोगों को बता दिया है, गन्ना भी दिखा दिया है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को दोस्तों लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ में। नमस्कार दोस्तों।